नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आर्थिक संकट में घिरे पाकिस्तान को अपने जाल में फंसाने के लिए चीन ने एक और तैयारी कर ली है। पाकिस्तान में सरकारी कंपनियों को बेचने की कवायद चल रही है। इन पर चीन की नजर है। वह दो गैस कंपनियों सुई नॉर्दर्न और सुई सदर्न को खरीदने जा रहा है। यह कंपनियां गैस के भंडार वाले बलूचिस्तान प्रांत में गैस की खोज में शामिल होगी। सूत्रों का कहना है कि चीन इन गैस कंपनियों, बिजली कंपनियों को हर कीमत पर लेना चाहता है। नौ सरकारी बिजली कंपनियों को पिछले साल सत्रह हजार करोड़ पाकिस्तानी रुपए का घाटा हुआ था। इसे मिलाकर दो गैस कंपनियों को अड़सठ हजार आठ सौ तिरपन करोड़ पाकिस्तानी रुपए का नुकसान हो चुका है। अर्थशास्त्रियों का कहना है कि घाटे में चल रही सरकारी इकाइयों का निजीकरण सही कदम है। ज्यादातर इकाइयां घिसे पीटे पुराने डर्रे से चलाए जाने के कारण कुप्रबंध का शिकार है। विश्लेषकों का कहना है कि इन सरकारी इकाइयों को चलाने के लिए हर पाकिस्तानी हर साल तीन हजार रुपए का भुगतान कर रहा है। हालांकि उनको शक है कि इस चुनावी साल में सरकार ताकतवर यूनियन के विरोध का सामना करते हुए निजीकरण अंजाम दे पाएगी। चीन के महत्वाकांक्षी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे का बलूचिस्तान में विरोध हो रहा है। प्रोजेक्ट पर साठ अरब डॉलर का निवेश कर रहा है। ग्वादर पोर्ट में चीन की गतिविधियां स्थानीय लोगों के निशाने पर है। वे चीन की डीप फिशिंग का विरोध करते हुए सुरक्षा चेक पॉइंट कम करने की मांग कर रहे हैं। चीनी नागरिकों और संपत्ति पर हमले भी हो चुके हैं। पिछले कुछ साल से चीन के प्रोजेक्ट और उनमें काम करने वाले चीनियों पर हमले बढ़े हैं। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।